नमस्कार, रेसिपी मंत्रा में आप सबका स्वागत है। आज हम मसाला मिर्ची बनाएँगे। अगर आप भी रोज़ की सब्जी खा के हो गए हैं बोर तो बनाइए स्वादिष्ट मसाला मिर्ची। तो समय को बिना बर्बाद किए हुए आइए हम इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
मिर्ची की इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने मिर्ची लिया है। ये मोटी वाली मिर्ची लिया है मैंने, ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है। मिर्ची को मैंने अच्छे से धो लिया है। उसके बाद मैंने इसे सूखे कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया है। अब हम इसे बीच से इस प्रकार से काट लेंगे। ये देखिए, सभी मिर्चियों को हमें इसी प्रकार से काट के तैयार कर लेना है। मैंने यहाँ पे 100 ग्राम मिर्ची लिया है। अब हम मिर्ची को फ्राई करेंगे। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने एक कढ़ाई गरम कर लिया है। अब हम कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच सरसों के दाने डाल देंगे, यानी कि राई। एक पिंच हींग डाल देंगे। इससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा। सरसों चटकने लगा है और जीरा भी हल्का सा भुन गया है। अब हम इसमें तैयार किया हुआ मिर्ची डाल देंगे, जो हमने पहले ही काट के तैयार कर लिया था। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम आंच पे इसे दो मिनट भून लेंगे। मिर्ची को भुनने से पहले एक बात का खास ध्यान रखिएगा कि काटने से पहले इसे साफ कपड़े से अच्छे से पोंछ लीजिएगा, नहीं तो जब आप इसे तेल में डालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा तेल के छींटे आएँगे। वैसे भी मिर्ची को जब हम तेल में भूनते हैं तो थोड़े बहुत तेल के छींटे पड़ते हैं, लेकिन अगर इसमें पानी रहेगा तो बहुत ज़्यादा छींटे आएँगे। आप इस मिर्ची फ्राई को रोटी, पराठा या पूड़ी किसी के साथ भी खा सकते हैं, क्योंकि इसका टेस्ट इतना अच्छा होता है कि यकीन मानिएगा कि इसे खाने के बाद आप सब्जी को भी खाना भूल जाएँगे। मिर्ची को मैंने दो मिनट मीडियम आंच पे भून लिया है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, क्योंकि ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है और मिर्ची थोड़ी तीखी ही अच्छी लगती है और हमने जो इसमें मिर्ची डाला है वो भी ज़्यादा तीखी नहीं है, इसलिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कश्मीरी मिर्ची पाउडर डाला है। इससे दोनों चीज़ों का बैलेंस हो जाएगा और मिर्ची हमारी हल्की सी तीखी हो जाएगी। बाकी अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें तीखी वाली मिर्ची डाल सकते हैं। अब हम इसमें सौंफ का पाउडर डाल देंगे। सौंफ को मैंने मिक्सी में बारीक पीस लिया है, तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच सौंफ का पाउडर डाला है।
आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे।
एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच सादा नमक डाल देंगे, क्योंकि मैं इसमें काला नमक भी डालूँगी। आधा चम्मच काला नमक डाल देंगे। काला नमक डालने से क्या होता है कि मिर्ची का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। इस रेसिपी में हमने जिन मसालों का इस्तेमाल किया है, इससे हमारी मिर्ची बहुत ही चटपटी और स्वादिष्ट बनती है। सभी मसालों को हम मिर्ची के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक के इसे तीन से चार मिनट तक बिल्कुल धीमी आंच पे पकने के लिए छोड़ देंगे, ताकि हमने इसमें जो मसाले डाले हैं वो मिर्ची में अच्छे से कोट हो जाएं। लेकिन हाँ, एक बात का खास ध्यान रखिएगा कि मिर्ची को हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, क्योंकि मिर्ची थोड़ी सी क्रंची ही अच्छी लगती है। तो हम इसे ढक देंगे और गैस का आंच बिल्कुल धीमा कर देंगे। मिर्ची की इस रेसिपी को बनाने में हमें मुश्किल से सात से आठ मिनट ही लगते हैं। ये देखिए, हमारी मसाला मिर्ची बन के तैयार है। मसाला मिर्ची के ऊपर अच्छे से कोट हो गया है और ठंडा होने के बाद इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख के आप तीन से चार दिन तक खा सकते हैं। लेकिन इसे ग्लास वाले ही कंटेनर में रखिएगा, नहीं तो ये ख़राब हो जाएगा। मिर्ची की इस रेसिपी को आप भी एक बार ट्राई करिए। मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियोस को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ रेसिपी मंत्रा में। तब तक के लिए बाय बाय।